लेकिन एक खिलाली जिसके बारे में बात करूँगा और शुरुबात आपी से करूँगा मुर्ली क्योंकि दुबाइ में मैच है यह और सुरेश रहना देखके तो ऐसा लग रहा है कि वो फिट है बद्दे में केक्विक जिस तरीके से खा रहे हैं और खिला रहे हैं ब्रावो रहे हैं यह बहुत इंपॉर्टन्ट है और वहां पे लग नहीं रा की दन बन रहे हैं अभी तो मेरे हिसाब से तो नहीं अगर आप सही सोच रहे हैं और टीम के लिए सोच रहे हैं तो मेरे हिसाब से तो बिल्कुल नहीं होना चाहिए क्यूंकि जिस दिन उन्होंने कहा था कि जो मैच नहीं खेले और कहा कि उनके घुटने में था उस दिन भी वो पानी पिला रहे थे ऐसा नहीं था कि वो कहीं अंदर बैठे वे था या जो भी है पर मेरे हिसाब से नहीं होना चाहिए ये टीम के हिट के लिए नहीं होना चाहिए तो इसका बतला मनिपाजी मानी जाए बात की सुरेश रहना की कहानी इस आई पिल में खतम हो चुकी है लेकि एक चीज है लखी मैस्केट भी होता है क्योंकि उनको जब से ड्रॉब किया है वो मैच इस हार रहे है ये तो प्यूश चावला वाली बात कर दिया है लेकिन फूश क्रिकेट काम आया लेकिन थोड़ा सा पीछे रहे गया कभी-कभी इस तरह की सोच भी आ जाती है क्योंकि जब से उनको ड्रॉब किया वो तीनों मैच आ रहे है कभी जहन में आ सकता है कप्तान के भी आ सकता है और ये बिलीब भी किया जाता है जितना मैंने सुना है तो उस नजरिये से देखे तो एक मोका बनता है अदर्वाइस जिसको खिलाया है उसने भी कोई ऐसा खास प्रदर्शन किया मनी विया को कुछ बोल रहे है मैं मास्क ना उतर जाया है नहीं बड़ कार्तिक उनकी जगा पर जिसको खिलाया है उसने भी कुछ ऐसा प्रदर्शन नहीं किया है कि इन्हों आप उस पर भरोसा जता सको रॉबिन उतपकी आप बात कर रहे है मुझे लगा कि कहीं वो भीच में जगदीशन को खिलाएंगे क्योंकि उनको लास्ट तेम खिलाया था मुझे नहीं लगा था कि उनको बिल्कुली नजरहंदास कर देंगे तो जी हां मैं मानता हूं आपकी बात इसा तो लग रहा है कि रॉबिन लाइन में खड़े हो के खेल रहा है